नमस्कार दोस्तों, E duco series में मैं सुभाष आपका फिर से स्वागत करता हूं। आज हम लोग क्लास टेंथ के साइंस पर बात करेंगे। साइंस के अंतर्गत तीन सेक्शन में से सबसे महत्वपूर्ण सेक्शन फिजिक्स पर हम लोग अपने क्लास टेंथ टेंथ के पूरे syllabus के ऊपर क्या-क्या syllabus में कौन-कौन से चैप्टर को पढ़ने के लिए दिया गया है, इस पर आज हम लोग स्ट्रेटजी बनाएंगे। आप लोगों को इस channel के माध्यम से पूरे फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, साइंस के तीनों सेक्शन बारी-बारी से मिलते चला जाएगा। और आज के इस वीडियो के माध्यम से हम लोग सर्वप्रथम यह समझने का प्रयास करेंगे कि फिजिक्स में कौन-कौन से चैप्टर के अंतर्गत क्या-क्या पढ़ने के लिए syllabus बनाया गया है। देखिए, सर्वप्रथम इसके अंतर्गत syllabus में पहला पाठ प्रकाश दिया गया है, प्रकाश है। और प्रकाश के अंतर्गत मुख्य रूप से दो घटना घटता है, जिसमें पहला घटना है प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का परावर्तन तथा दूसरा घटना है प्रकाश का अपवर्तन, अपवर्तन। तो यह प्रकाश के परावर्तन और प्रकाश के अपवर्तन के बारे में घटना से संबंधित पढ़ाई करना है। इसके बारे में हम लोग आगे जिस दिन प्रॉपर प्रकाश चैप्टर के बारे में डिस्कस किया जाएगा उस दिन समझा जाएगा सर्वप्रथम कि प्रकाश क्या है और प्रकाश का काम क्या-क्या होता है, हम लोगों के दैनिक जीवन में प्रकाश का कितना बड़ा महत्व है और प्रकाश के महत्व के संबंध में उसके परावर्तन की घटना कैसे दैनिक जीवन में महत्व रखता है तथा उससे संबंधित अपवर्तन का भी घटना दैनिक जीवन से कैसे संबंधित है, इस पर अगले आने वाले प्रॉपर वीडियो पर बात किया जाएगा। अभी हम लोग फिलहाल आज इस चैप्टर के अंत, आज इस वीडियो के अंतर्गत यह समझने का प्रयास करेंगे कि पूरे syllabus के अंतर्गत क्या-क्या पढ़ने के लिए हम लोगों का आगे का पूरा वीडियो मिलने वाला है। देखिए, तो सर्वप्रथम पहला पाठ है प्रकाश और इसके अंदर दो घटना है, प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन। इसके बाद प्रकाश से संबंधित ही एक चैप्टर बनाया गया है जिसको बोला जाता है मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार। क्या है?
मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार, रंग बिरंगा संसार, मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार। देखिए, इसे चैप्टर को देने का मुख्य मकसद यह है कि सर्वप्रथम हम लोग जैसे फर्स्ट चैप्टर के अंतर्गत प्रकाश के बारे में जानेंगे, तो प्रकाश के बारे में तभी अध्ययन करना संभव होगा जबकि मानव के पास पांचों ज्ञानेंद्रिया में से सबसे महत्वपूर्ण ज्ञानेंद्रिया मानव का नेत्र होगा। तो इस मानव के नेत्र के द्वारा ही प्रकाश चैप्टर के अंतर्गत सभी प्रकार के दैनिक जीवन में उपयोग होने वाले अनेकों अलग-अलग प्रकार के पदार्थों को देखना संभव हो पाता है। और इस प्रकाश का मानव नेत्र से कैसा संबंध होता है, इसके संबंध में हम लोग जानने का प्रयास करेंगे। आप लोग सर्वप्रथम जैसे कि अभी बात किया गया कि मानव नेत्र एक मानव के पांच ज्ञानेंद्रियों में से सबसे महत्वपूर्ण अंग है, तो वह कौन-कौन सा पांच ज्ञानेंद्रियां है मानव के पास जिससे कि ज्ञान का अर्जन किया जाता है, उसके संबंध में आप लोगों को कमेंट बॉक्स में लिखना है और बताना है कि मानव के पास कौन-कौन सा ज्ञान अर्जन करने का ज्ञानेंद्रिया है। देखिए, इसके बाद जो अगला टॉपिक है, अगला चैप्टर दिया हुआ है, वह है विद्युत। तो विद्युत के बारे में पढ़ना है। विद्युत जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि दैनिक जीवन में विद्युत का कितना बड़ा योगदान है। अगर विद्युत न रहे तो मानव जीवन एक अधूरा हो जाएगा, क्योंकि आज के इस टेक्नोलॉजी भरे ज़िंदगी में विद्युत एक बहुत बड़ा स्थान रखता है। तो इसीलिए विद्युत के संबंध में पूरा जानना जरूरी है। विद्युत से ही संबंधित एक अगला टॉपिक है जिसका नाम है विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव। विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव। देखिए, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव इस चैप्टर के माध्यम से विद्युत का जो धारा चलता है उस पर चुंबक का कैसे प्रभाव पड़ता है, इससे संबंधित हम लोग इस चैप्टर के अंतर्गत अध्ययन करेंगे। चुंबक का हम लोगों के दैनिक जीवन में जो भी विद्युतीय यंत्र होता है उन सभी विद्युतीय यंत्र का निर्माण करने में चुंबक एक अहम भूमिका निभाने वाला पदार्थ होता है। तो इसका क्या महत्व है, इसके महत्व से संबंधित इस चैप्टर में अध्ययन करना है। तो हम लोग अभी यह चेर-, चार चैप्टर के बारे में समझे, उसके बाद एक अंतिम और छोटा सा चैप्टर दिया गया है जिसमें है ऊर्जा के स्रोत। क्या है? ऊर्जा के स्रोत। ऊर्जा के स्रोत। देखिए, तो यहाँ ऊर्जा के स्रोत कहने का तात्पर्य यह है कि ऊर्जा कहाँ-कहाँ से प्राप्त होता है और ऊर्जा प्राप्त करने का कौन-कौन सा अलग-अलग प्रक्रिया होता है, इसके संबंध में यहाँ जानकारी लेना है। जैसा कि आप लोग क्लास नाइन्थ में भी पढ़े होंगे कि ऊर्जा क्या है और ऊर्जा कैसे प्राप्त किया जाता है। यहाँ ऊर्जा क्या है ये तो बहुत विशेष मायने नहीं रखता है। यहाँ यह जानना है कि जैसे कि ऊर्जा से संबंधित एक नियम दिया गया है और ऊर्जा एक संरक्षण पर काम करता है, इसीलिए ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत के आधार पर कहा जाता है कि ऊर्जा को न तो निर्माण किया जा सकता है और न ही ऊर्जा को नष्ट किया जा सकता है। ऊर्जा को एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तन किया जाता है। तो वह कौन-कौन सा तरीका होता है जिससे कि ऊर्जा को एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरित किया जाता है। तो इस ऊर्जा के अलग-अलग रूप में परिवर्तन करने के कौन-कौन सा प्रोसेस होता है, इससे संबंधित ऊर्जा को प्राप्त करने का क्या-क्या तरीका होता है, कौन-कौन से स्रोत के माध्यम से ऊर्जा प्राप्त किया जा सकता है, इसी के संबंध में इस चैप्टर के अंतर्गत अध्ययन करना है। तो आज हम लोग यह समझने का पूरा प्रयास किए कि क्लास टेंथ के अंतर्गत पूरे syllabus में क्या क्या पढ़ना है और इस पूरे टॉपिक पर पूरे syllabus के अंतर्गत हम लोगों को जो भी कुछ पढ़ाई करना है पूरे साल भर के अंदर स्ट्रेटजी कौन कौन से टॉपिक पर कितना महत्व दिया जाएगा, इसके संबंध में आप लोगों को अभी आज का वीडियो में इतना यह बात बताया गया कि syllabus को
फिजिक्स में लिखिए।
साइंस के अंतर्गत, साइंस के अंतर्गत क्लास टेंथ में सेक्शन फिजिक्स में कौन कौन से चैप्टर के बारे में पढ़ाई करना है और उसके अंतर्गत आने वाले प्रत्येक अंदर के टॉपिक के ऊपर वीडियो बनकर आप लोगों को मिलते चला जाएगा। अगर आप लोग चाहें तो इस पूरे syllabus में जो बात बताया गया इसको स्क्रीनशॉट मारकर अपने पास सुरक्षित रख सकते हैं। Thank you.